दोस्तों, शायरी और गज़लों की दुनिया के बादशाह कहे जाने वाले राहत इंदौरी ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया, जिनके निधन के बाद से हर कोई हैरान है, परेशान है। राहत इंदौरी ने 70 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कहा। लेकिन दोस्तों, आप राहत इंदौरी के बारे में सब कुछ जानते होंगे, लेकिन क्या इनकी पत्नी के बारे में जानते हैं कि वो कौन है, क्या करती हैं, कैसी दिखती हैं? अगर आप भी इनकी पत्नी के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। साथ ही इस मशहूर शायर के लिए हमारे वीडियो को आप लाइक करना ना भूलें। कोरोना से संक्रमित मशहूर शायर राहत इंदौरी का दिल का दौरा पड़ने की वजह से निधन हो गया। सत्तर साल की उम्र में उन्होंने इंदौर के अरविंदो अस्पताल में आखिरी सांस ली। अरविंदो अस्पताल के डायरेक्टर विनोद भंडारी ने जानकारी देते हुए बताया कि उन्हें कई प्रकार की दिक्कतें इलाज के दौरान सामने आई, जिनमें पायलेटर निमोनिया, सत्तर फीसदी लंग खराब होना, कोविड पॉजिटिव, हाइपरटेंशन, डायबिटिक शामिल है। वो परसों रात को किसी निजी अस्पताल से आए थे पैच और आज दिल का दौरा पड़ा और सीवियर अटैक आया। उसके बाद एक बार रिवाइव भी हुए, लेकिन अब उनका देहांत हो गया। राहत इंदौरी ने कभी भी फिल्मी दुनिया में जमने और बसने की जद्दोजहद नहीं की। मुशायरे के बाद उनको किसी से सबसे ज़्यादा लगाव था तो वो था उनका शहर इंदौर। महेश भट्ट की सर उनकी पहली फिल्म थी। मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी फिल्म में हिट गाने लिखने वाले राहत इंदौरी को फिल्मी दुनिया कभी भी पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पाई। उनकी कुछ शुरुआती फिल्मों पर नाकामी का ठप्पा लगा था। अपने लिए लिखकर मुशायरे में अपने लिए शेर पढ़ना किसी भी शायर के लिए ज़्यादा तसल्ली देने वाला होता है। फिर राहत ने तो मुशायरे में शेर पढ़ने की अपनी एक अलग शैली विकसित की थी, जिसकी नकल जाने अनजाने सैकड़ों शायर करते हैं। जब वो डूब कर अपने शेर पढ़ते हैं तो हजारों लोगों का मजमा दीवाना सा हो उठता था। जिन लोगों ने ये सब कुछ अपनी आंखों से देखा वो यही कहेंगे कि राहत की असल जगह फिल्मी संगीतकार का दरबार नहीं, मुशायरे का मंच था। मगर अफसोस कि कोरोना काल में एक और सितारा दुनिया को छोड़कर चला गया। लेकिन बात करें उनकी पत्नी के बारे में तो आपको बता दें इनकी पत्नी का नाम सीमा राहत है, जो कि एक हाउसवाइफ है। इनकी शादी काफ़ी साल पहले हुई थी। इस शादी से इनके दो बच्चे हैं। आपको बता दें इनकी अरेंज मैरिज हुई थी, पर इसके बावजूद दोनों के बीच में बेइंतहा मोहब्बत थी। तो दोस्तों, राहत इंदौरी के निधन पर आप क्या कहना चाहते हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही छोटी बड़ी खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें।